दोस्तों, चुकंदर में कई तरीके के विटामिन और मिनरल्स पाए जाते हैं, जो सेहत के लिए काफ़ी लाभदायक होते हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें, इसके सेवन से कई समस्याएँ दूर होती हैं। चुकंदर शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ाने में मदद करता है, साथ ही इसके कई अन्य फायदे भी हैं। कई लोग चुकंदर का सलाद बनाकर खाना पसंद करते हैं, कई लोग जूस बनाकर पीना पसंद करते हैं, कुछ लोग इन्हें सब्जियों में भी शामिल करते हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें, चुकंदर में सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, फास्फोरस और भी कई पोषक तत्व पाए जाते हैं। दोस्तों, इसके सेवन से इम्यूनिटी बूस्ट होती है, साथ ही स्किन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इस वीडियो में चुकंदर खाने से क्या फ़ायदे होते हैं। पहला फ़ायदा, चुकंदर में आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो शरीर में खून बढ़ाने के लिए उपयोगी माना जाता है। अगर आपको एनीमिया की समस्या है तो आप अपने डाइट में चुकंदर को ज़रूर शामिल करें। दूसरा फ़ायदा, दोस्तों, चुकंदर दिल से संबंधित बीमारियों के लिए भी मदद कर सकता है। चुकंदर में मौजूद नाइट्रेट खून के दबाव को कम करता है। इसमें पाए जाने वाला ब्यूटन खून को जमने से रोकता है। दोस्तों, तीसरा फ़ायदा, चुकंदर में फाइबर पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है, जो पाचन संबंधी समस्याओं को दूर करने के लिए बहुत ही कारगर है। अगर आपको कब्ज या गैस की समस्या है तो नियमित रूप से चुकंदर का जूस पी सकते हैं। यह भोजन को पचाने में मदद करता है। चौथा फ़ायदा, चुकंदर में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, जो शरीर के एनर्जी लेवल को बढ़ाता है। इसके लिए आप चुकंदर को धोकर छोटे-छोटे टुकड़े कर कर इसे पानी में उबालकर पानी को छानकर पानी का सेवन आप कर सकते हैं। इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। पांचवा फ़ायदा, दोस्तों, चुकंदर में मौजूद फोलेट और फाइबर स्किन के लिए बहुत ही लाभदायक है। इसके लिए आप चुकंदर का रस चेहरे पर लगा सकते हैं। कील मुहासों को दूर करने में काफ़ी मदद करता है। छठा फ़ायदा, दोस्तों, चुकंदर मेमोरी पावर को बढ़ाने के लिए बहुत ही सहायक सिद्ध होता है। इसमें मौजूद कोलिन याददाश्त को बढ़ाने में मदद करता है।
अगर आप दिमाग को तेज रखना चाहते हैं तो चुकंदर को अपनी डाइट का हिस्सा बना सकते हैं। सातवां फ़ायदा, पीरियड के कारण महिलाओं को अत्यधिक रक्त की हानि होती है। चुकंदर आयरन से समृद्ध होता है। ये रक्त की मात्रा और रक्त के प्रभाव में सुधार करता है। दोस्तों, चुकंदर के तासीर की बात करें तो चुकंदर की तासीर ठंडी होती है। चुकंदर को रोज खाना स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा होता है। दोस्तों, ऐसी ही स्वास्थ्य संबंधी जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।